नमस्कार, NDC News देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ, अर्शना कौशल, NDC News हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरिज, तो दोस्तों देख रहे हैं रहेगा कि आज NDC News ने आपके लिए क्या है खास? आज हम आपको एक ऐसे आस्पताल के बारे में बताने जा रहे हैं, जहां बिलकुल फी में इलाज होता है और जो मरिच दोर से आते हैं, उनके लिए रहने और खाने की विवस्था भी फी में की जाती है, आपको जानकर जरूर हैरानी हो सकती है, किन्तु यह बात 100% सत्य है, ज श्री गुरू ग्रंत साहिब सेवा सुसाइटी की ओर से चलाए जा रहे हैं, इस हॉस्पिटल में ट्राइ सिपी से ही नहीं, बलकि देश के दूर दराज की राज्यों से भी आखों के मरीज मोत्याबिंद का ओपरेशन कराने आ रहे हैं, सुसाइटी ट्रस्टी सरदार हरज सिंग सभरवाल कहते हैं कि इस हॉस्पिटल की खास बात ये है कि यहाँ पर मोत्याबिंद के मरीजों का ओपरेशन तो मुफ्त में किया जाता ही है, साथ ही दूर दराज से आने वाले जरूरत अमंद लोगों को आने जाने का ट्रेन या बस का किराया भी दिया जा रहा है, यहाँ पर अभी रोजाना 25 मरीजों की रोजाना सरज़री की जाती थी, लेकिन अब दूसरा ओपरेशन थे लिटर भी तयार कर दिया गया है, इसके बाद एगले हफ्ते से रोजाना 40 मरीजों की सरज़री की जाएगी, ओपरेशन के बाद मरीजों को PGY स्थितिमफोसिस सरा में ठहराया जा रहा है यह सराय अर्य कंडिशनर है रोजाना 1000 लोगों के लिए मुफलंगर सरदार हरजीत सिंग बताते हैं कि सुसाइटी में रोजाना 500 मरीजों की OPD होती है उनके साथ अटेंडन्ट भी आते हैं ऐसे में उन सब ही के लिए खानपान की विवस्था भी की जा किया जाता है अगले महिने से होगी रेटीना की फ्री सरजरी हॉस्पिटल में रेटीना की सरजरी के लिए USA के डॉक्टर हरविन दरचीत सिंग ने 70 लाख रुपए की कॉंसीलेशन मशीन डिनेर की है 30 लाख रुपए की रेटीना माईक्रोसकोप मशीन भी आ रही है रेटी रेटीना की सरजरी भी मुफ्त में होगी 24 खंटे ने शुलक एमबुलेन सुविधा भी है